हे गाइस, Bsc Nursing का number one channel Study Medium आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको नर्सिंग का बहुत ही अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट पढ़ाऊंगा, तो वीडियो को शुरू से एंड तक देखिएगा। और अगर पूरा प्लेलिस्ट देखना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने लिंक दे रखा है, और Pdf अगर आपको चाहिए तो हमारा ऐप को जरूर डाउनलोड करें, ऐप का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो Class को एंड तक देखिएगा और पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं इसका Class.
पहला क्वेश्चन है, भारत में प्रसिद्ध मयूर सिंहासन को कौन लूट कर ले गया था? मोहम्मद गोरी, अहमद शाह अब्दाली, तैमूर लंग या फिर नादिर शाह। सो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option D Nadir Shah. Next question है, निम्नलिखित में से किसके शासनकाल में चंगेज खान ने भारत पर आक्रमण किया था? Option A Qutubuddin Aibak, option B Iltutmish, option C Balban and option D Alauddin Khilji. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी इल्तुतमिश। इल्तुतमिश के शासनकाल में चंगेज खान ने भारत पर आक्रमण किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कब कौन थी? कमला देवी चट्टोपाध्याय, सरोजिनी नायडू, एनी बेसेंट, राजकुमारी अमृता कौर। ये क्वेश्चंस वेरी इंपॉर्टेंट है, पहले भी ये क्वेश्चंस पूछा गया है और अब भी पूछा जाएगा। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी एनी बेसेंट। यहाँ पे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला की बात की गई है तो एनी बेसेंट। अगर पहली भारतीय महिला की बात की जाए, अगर पहली भारतीय महिला की बात की जाए तो वो हो जाएगा सरोजिनी नायडू। ओके, कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? 1885 में। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन से भारत की प्रथम महिला शासिका कौन थी? मतलब फर्स्ट जो महिला शासन करने वाली शासिका कौन थी? चांद बीबी, रजिया सुल्तान, नूर जहां या फिर मुमताज महल। सो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी रजिया सुल्तान। रजिया सुल्तान पहली महिला थी जो शासिका बनी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन से शिवाजी की राजधानी कौन सी थी? रायगढ़, पुणे, पुरांधर या फिर करवार। तो शिवाजी की जो राजधानी थी वो रायगढ़ थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तैमूर ने किस सुल्तान के शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया था? इल्तुतमिश, मोहम्मद बिन तुगलक, नादिर नादिरुद्दीन मोहम्मद या फिर फिरोज तुगलक। सो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी नादिरुद्दीन मोहम्मद। नादिरुद्दीन मोहम्मद के शासनकाल में तैमूर लंग ने भारत पर आक्रमण किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमीर खुसरो किस सुल्तान का दरबारी कवि था? फिरोज तुगलक, सिकंदर लोदी, अलाउद्दीन खिलजी या फिर बलबन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अलाउद्दीन खिलजी। अमीर खुसरो अलाउद्दीन खिलजी के टाइम जो थे उनके दरबारी कवि थे, ठीक है। अमीर खुसरो कवि थे और ये अलाउद्दीन खिलजी के टाइम में कवि थे। नेक्स्ट क्वेश्चन से नादिर शाह ने किसके शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया था? अहमद शाह, मोहम्मद शाह, शाह आलम या फिर बहादुर शाह? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मोहम्मद शाह, ठीक है। नादिर शाह ने मोहम्मद शाह के टाइम क्या किया था? भारत पर आक्रमण किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है मुस्लिम लीग की स्थापना के समय भारत का वायसराय कौन था? Lord Curzon, Lord Minto two, Lord Chelmsford या फिर लॉर्ड हार्डिंग? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option B Lord Minto two. Next question है शिवाजी का उत्तराधिकारी कौन था? शिवाजी टू, राजा राम, संभाजी या फिर साहू? तो शिवाजी के बाद राजगद्दी कौन संभाला, उनका उत्तराधिकारी कौन बना? तो संभाजी बने थे, ठीक है, शिवाजी के बाद संभाजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से किस योजना के अंतर्गत भारत का विभाजन किया गया था? वेवेल योजना, कैबिनेट मिशन, माउंटबेटन योजना या फिर क्रिप्स मिशन? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी माउंटबेटन योजना। माउंटबेटन योजना के तहत भारत का विभाजन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्वतंत्रता प्राप्ति के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? जब भारत आज़ाद हो रहा था, मतलब 15 अगस्त 1947, उस टाइम कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? पट्टाभी सीतारमैया, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जेबी कृपलानी या फिर मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी जेबी कृपलानी, ठीक है। जेबी कृपलानी उस टाइम कांग्रेस के अध्यक्ष थे और इसे झंडा समिति के अध्यक्ष भी बोला जाता है। जो झंडा तिरंगा बना था, झंडा समिति समिति के इसे अध्यक्ष भी बनाया गया था जेबी कृपलानी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है सरदार वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में बारदौली आंदोलन कब हुआ था? 1942, 1930, 1919 या फिर 1928? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 1928 को बारदौली सत्याग्रह हुआ था और ये किए थे सरदार वल्लभ भाई पटेल ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे? मोहम्मद अली, मौलाना अबुल कलाम, बदरुद्दीन तैयब जी या फिर सैयद मोहम्मद बहादुर? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बदरुद्दीन तैयब जी। बदरुद्दीन तैयब जी जो थे वो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष बने थे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है बौद्ध धर्म के महायान संप्रदाय का संस्थापक नागार्जुन निम्नलिखित में से किस शासक के समकालीन था? बिंदुसार, अशोक, कनिष्क या हर्षवर्धन?
तो जो नागार्जुन थे उन्होंने बौद्ध धर्म के महायान संप्रदाय का स्थापना किया था और ये किसके शासनकाल में जो थे तो वो थे कनिष्क के शासनकाल में, ठीक है, कनिष्क के शासनकाल में, इसलिए कनिष्क भी बौद्ध धर्म को मानने वाला राजा था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल पर ब्रिटिश संसद द्वारा महाभियोग चलाया गया था? Warren Hasting, Lord Cornwallis, Lord Hasting या फिर लॉर्ड वेलेजली। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है वारेन हेस्टिंग। वारेन हेस्टिंग पे पहली बार ब्रिटिश सरकार द्वारा महाभियोग चलाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने उपनिषदों का फारसी में अनुवाद किया था? उपनिषद का क्या किया गया? फारसी में अनुवाद। खुसरो, जहां, शाहजहां, दारा शिकोह या फिर मुराद बख्श। सो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी दारा शिकोह। दारा शिकोह ने क्या किया? उपनिषदों का फारसी में अनुवाद किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन से, चित्तौड़गढ़ का कृति स्तंभ किसके द्वारा निर्मित किया गया है? राणा कुंभा, राणा सांगा, राणा मालदेव या फिर उपरोक्त में से किसी ने भी नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है राणा कुंभा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुरंदर की संधि सोलह सौ पैंसठ में हुई थी छत्रपति शिवाजी और किसके बीच? राणा राजा मान सिंह, राजा जय सिंह, शाइस्ता खां या फिर मुखल कुली खां। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी राजा जय सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वायसराय के शासनकाल में दिल्ली दरबार में महारानी विक्टोरिया को कैसरे हिंद की उपाधि से सम्मानित किया गया था? Lord Curzon, Lord Ripon, Lord Lytton या फिर लॉर्ड लिनलिथगो। सो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option C Lord Lytton. Lord Lytton को कैसरे हिंद की उपाधि से सम्मानित किया गया था और ये महारानी विक्टोरिया को दिया गया था लॉर्ड लॉर्ड लिटन के द्वारा, ठीक है। ये इनके शासनकाल में हुआ था और ये दिल्ली के दरबार में ऐसा हुआ था, ठीक है। तो ये विक्टोरिया जी को दिया गया था केसरे हिंद। आप हमारे ऐप के साथ ज्वाइन हो जाओ, आपको यहाँ पे सक्सेस बैच मिलेगा जो Aiims के लिए एकदम परफेक्ट होगी। यहाँ पे आपको recorded classes, live classes, chapter wise notes, doubt session, practice set, weekly test और Previous Year Questions के कंप्लीट सॉल्यूशन मिलेंगे। और यहाँ पे हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन की गारंटी है। ये कोर्स आपको सिर्फ और सिर्फ फोर नाइन नाइन में कराया जाएंगे पूरा एकदम, जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाता आपका कोर्स क्लासेस चलेगी। ऑलरेडी क्लासेस चल रही है, सभी लोग जल्दी जल्दी ज्वाइन हो जाओ। उसके बाद आपको प्रैक्टिस के लिए हमने एक Pdf प्रोवाइड कराया हुआ है जिसमें 8000 Objective Question हैं जो हिंदी इंग्लिश दोनों भाषाओं में मिलेगी और इसमें आपको सारे subject के क्वेश्चन मिल जाएंगे। ये आपको वन फोर नाइन में मिलेगा, ये भी आपको हमारे ऐप में ही मिलेगा, ठीक है।
तो All Subject का प्रैक्टिस करना तो ये Pdf आप ले लेना, और ऐप का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, या फिर जाके प्ले स्टोर में सर्च करना Study Medium, आपको दिख जाएगी। और कोई भी डाउट अगर हो तो आप इस हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करना, आपको इंस्टेंट सॉल्यूशन मिलेगा। और अगर आपको कोर्स परचेज करने में प्रॉब्लम होती है तो आप इस नंबर पर डायरेक्ट फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम कुछ भी कर दो और आप हमें व्हाट्सअप कर देना, आपका कोर्स एक्टिव हो जाएगा। ठीक है, ये वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कीजिए, सभी के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।